जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतनी ही शानदार होगी। जितना कठिन संघर्ष होगा, जीत उतना ही शानदार होगी। हेलो एवरीवन, मैं basant मौर्य स्वागत करता हूं आपको हमारे IAS point के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम लोग कक्षा सेवन की NCERT geography के chapter नंबर पाँच को कवर करने वाले हैं। जैसे हमने पिछले video में सभी chapter को chapter नंबर चार तक कवर कर चुका है। अगर आपने हमारी उस video को नहीं देखा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप जाकर के सभी video को आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा chapter नंबर पाँच है जल। जल, आज हम लोग जल के बारे में पढ़ेंगे और पिछली video में हमने वायु के बारे में पढ़ा है। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि हमने जानते हैं कि सूर्य के ताप के कारण जल वाष्पित हो जाता है। ठंडा होने पर जल वाष्प संघनित होकर बादलों का रूप ले लेता है। यहाँ से यह वर्षा, हिम अथवा संहिम वृष्टि के रूप में धरती पर या समुद्र पर नीचे गिरता है। आइए यहाँ पे देखते हैं थलशाला। यह छोटे घर के पौधे रखने का कृत्रिम आहत होता है। थलशाला छोटे छोटे पौधे को रखने के लिए एक गमला होता है। तो आप लोग यहाँ से शुरू करते हैं कि सूर्य के ताप के कारण जब जब सूर्य की ज़्यादा अत्यधिक गर्मी पड़ती है तो नदियाँ में हमारी जो पानी रहती है वह गर्म होकर वाष्पित हो जाती है, वह ऊपर की तरफ उड़ जाती है और वह जब ऊपर उड़ जाती है तो वहाँ पे बादल बन जाती है और बादल जब बनती है तो वह पुनः बारिश के रूप में धरती पे आके गिरती है और फिर धरती पे जब आके गिरती है तो सूर्य के प्रकाश के कारण वह बादल बन जाती है। तो अभी हम लोग उसी पे चर्चा करेंगे, उसी पे पढ़ेंगे। तो चलिए पढ़ रहे हैं। जिस प्रक्रम में जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागरों, वायुमंडल एवं धरती के बीच चक्कर लगाता रहता है, उसको जल चक्र कहते हैं। यही है हमारा जल चक्र। देखिए बहुत इजीली मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए पहले पढ़ लेता हूँ। हमारी पृथ्वी थलशाला के समान है। जो थल जो जल जल शताब्दी पूर्व उपस्थित था वही आज भी मौजूद है। जिस जल का प्रयोग आज हम हरियाणा के खेत में सिंचाई के लिए कर रहे हैं वो हो सकता है वह सैकड़ों वर्ष पहले अमेजन नदी में बहता हो। ये हंड्रेड परसेंट हो सकता है। देखिए जो हमारा नदियों नदियाँ है, यह नदियाँ तो सूर्य के प्रकाश से जब किरणें पड़ेगी तो यह वाष्पीकरण होगा। देखिए वह वाष्पीकरण होगा तो बादल बनेगा। जब बादल होने का तो वह ज़्यादा बादल बनेगा तो यह पुनः वर्षा के रूप में फिर आकर के हमारी पृथ्वी पे गिरेगा, फिर इसी जल में गिरेगा और फिर बादल बनेगा। तो इसी को हम लोग जल चक्र कहते हैं। यही जल चक्र होता है। देखिए इधर से जा रहा है, फिर इधर आ रहा है, फिर इधर से जा रहा है, ये हमेशा होते रहता है। देखिए और लवण जल के मुख्य स्रोत नदी, ताल, सोते एवं हिमनद है।
हिमनद यानी कि बर्फ की नदी। महासागरों एवं समुद्रों का जल लवणीय होता है। इसमें अधिकांश नमक सोडियम क्लोराइड या खाने में उपयोग किए जाने वाला नमक होता है। जो नमक होता है वह महासागर। देखिए ये डायग्राम के माध्यम से हमको समझाया जा रहा है, लेकिन हम इसको आप लोगों को लास्ट में समझाएंगे। तो चलिए इसको हम लोग देखते हैं। क्या आप जानते हैं लवणता एक हज़ार ग्राम जल में मौजूद नमक की मात्रा होती है। महासागर की औसत लवणता पैंतीस भाग प्रति हज़ार ग्राम है। जल का वितरण पृथ्वी की सतह पर तीन चौथाई भाग जल से ढका हुआ है। जो हमारी पृथ्वी का सतह है वह तीन चौथाई जल से ढका हुआ है। हालांकि पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा जल ही पाया जाता है, फिर भी हमें जल की कमी महसूस होती है। क्यों, आइए हम लोग जानते हैं। देखिए महासागर में जल की मात्रा संतानवे पॉइंट तीन है। बर्फ क्षेत्रक यानी यहाँ पे जल की मात्रा जीरो पॉइंट जीरो दशमलव जीरो टू पॉइंट जीरो प्रतिशत है और भूमिगत जल जीरो जीरो पॉइंट अड़सठ, झीलों का अलवण zero point zero zero nine, समुद्री देखिए नमकीन झीलें जो zero point zero zero nine, ये सभी को जोड़ करके टोटल हमारा हो रहा है सौ परसेंट। यानी कि सबसे ज़्यादा जो जल की मात्रा है वह हमारे है महासागर में, और सबसे कम है तो वह हमारी भूमिगत जिसका हम लोग उपयोग करते हैं। आइए यहाँ पे हम लोग जानते हैं। इजराइल के मृत सागर में 340 ग्राम प्रति लीटर लवणता होती है। तैराक इसमें पल्लव कर सकते हैं क्योंकि नमक की अधिकता इसे संघन बना देती है। अब आइए इस, ये हमारा देखिए इधर जीवन के लिए जल अत्यधिक आवश्यक है। प्यास से होने पर जल की हमारी प्यास बुझा सकता है। ऐसे में आपको ऐसा क्या ऐसा नहीं लगता कि लापरवाही ही से जल का उपयोग करने में हम बहुमूल्य संसाधन को बर्बाद करते हैं। देखिए आपको जल मिल रहा है तो आप जल बर्बाद कर रहे हैं। एक दिन आप प्यासे रहकर देखिए, आपको जल की, जल का पता चल जाएगा जल हमारे जीवन के लिए कितना अनुकूल है। इसलिए आप जब भी जल का ज़्यादा से ज़्यादा कम से कम वही उपयोग करें, ज़्यादा बर्बाद जल ना करें। बहुत जगह हमने देखा है कि लोग जल का जो नल होता है उसको खोल कर छोड़ देते हैं और जल की बर्बादी ज़्यादातर करते हैं। इससे जल की बर्बादी नहीं करना चाहिए। देखिए विश्व जल दिवस 22 मार्च को रूप मनाया जाता है। देखिए महासागरीय परिसंचरण, समुद्री तट पर नंगे पैर चलने से कुछ जादुई सी अनुभूति होती है। पुलिन पर नम बालू, ठंडी पवनें, समुद्री पक्षी, वायु में लवणीय गंध एवं लहरों का संगीत सब कुछ सम्मोहित करने वाला प्रतीत होता है। जब आप समुद्र के किनारे किनारे टहलिएगा तब वहाँ की मौसम वाता का वहाँ का वातावरण कुछ अलग हो ही होगा और बहुत सुहाना सा लगता है। वही इसमें बता रहा है। देखिए ताल एवं झील के शांत जल के विपरीत महासागरीय जल हमेशा गतिमान रहता है। जो महासागर का जल होता है वह हमेशा गति में रहता है, उसको हम लोग गतिमान भी कहते हैं, या कभी शांत नहीं रहता है। महासागर की गतियों को इस प्रकार वर्गीकृत कर सकते हैं, जैसे तरंगे, ज्वार भाटा एवं धाराएं। ज्वार भाटा हमेशा आती रहती है हमारे महासागर में, इसलिए वह गतिमान रहती है। ये हमारा प्रशांत महासागर का चित्र है।
अब हम लोग देखते हैं, क्या आप जानते हैं जब समुद्री सतह पर पवनें बहती है तब तरंगें उत्पन्न होती है। जितनी ही तेज़ी से पवनें बहती है तरंगें भी उतनी ही बड़ी तेज़ी से उठती हैं। आइए हम लोग जानते हैं। देखिए, जब आप समुद्र में गेंद या कुछ भी कोई भी वस्तु फेंकिएगा तो, तो वह पुनः पृथ्वी पे ला करके खड़ा कर देगी, क्योंकि ज्वार भाटा की तरफ से जब वह उठाएगी फिर ला करके फेंक देगी। आइए यहाँ पे देखते हैं, तूफान में तेजी वायु चलने पर विशाल तरंगें उत्पन्न होती है। इनके कारण अत्यधिक विनाश हो सकता है। भूकंप, ज्वालामुखी उद्गार या जल के नीचे भूस्खलन के कारण महासागरीय जल अत्यधिक विस्थापित होता है। इसके परिणाम स्वरूप पंद्रह मीटर तक की ऊंचाई वाली विशाल ज्वारीय तरंगें उठ सकती हैं। जो हमारी ज्वारीय उठने की अधिकतम क्षमता है वह पंद्रह किलोमीटर। अगर पंद्रह किलोमीटर सॉरी पंद्रह मीटर अगर उठ जाएगी तब तो ज़्यादा विनाश कर देगी। और उसको हम लोग सुनामी भी कहते हैं, वह सुनामी के रूप में लुप्त। देखिए, अब तक का सबसे विशाल सुनामी 150 मीटर मापा गया था। ये तरंगें 7000 किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक की गति चलती है। 2004 के सुनामी ने भारत के तटीय क्षेत्रों में अत्यधिक विनाश हुआ था। सुनामी के बाद अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इंदिरा पॉइंट डूब गया था। उस टाइम इतना भयंकर सुनामी आया था जो 150 मीटर के तक ऊंचाई में मापा गया था। सुनामी जापानी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ पोताश्रय तरंगे, क्योंकि सुनामी आने पर पोताश्रय नष्ट हो जाते हैं। ये देखिए सुनामी का तांडव पृथ्वी पर हुआ था, उसके बारे में देखिए। 26 दिसंबर 2004 को हिंद महासागर में सुनामी तरंगे अथवा पोताश्रय तरंगों के कारण अत्यधिक विनाश हुआ। ये तरंगे उस भूकंप का परिणाम थी जिसका अधिक केंद्र सुमात्रा की पश्चिमी सीमा पर था। इस भूकंप की तीव्रता रिएक्टर पैमाने पर zero point sorry nine point zero मापी गई थी। भारतीय प्लेट बर्मा प्लेट के नीचे धंस गई थी और समुद्र तल में अकस्मात गति उत्पन्न हो गई। इस कारण यह भूकंप आया। महासागरीय तल लगभग 10 से 20 मीटर तक विस्थापित हो गया और नीचे की दिशा में झुक गया। इस विस्थापन के कारण निर्मित अंतराल को भरने के लिए विशाल में विशाल मात्रा में महासागरीय जल उसी ओर बहने लगा। फलस्वरूप दक्षिणी एवं दक्षिणी एवं दक्षिण पूर्वी एशिया के समुद्री तट से जल हटने लगा। भारतीय प्लेट के बर्मा की प्लेट के नीचे चले जाने पर जल वापस समुद्र तट की ओर लौटा। यह सुनामी लगभग 800 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से आया था, जिसकी तुलना व्यावसायिक वायुयानों की गति से की जा सकती है और इसके परिणाम स्वरूप हिंद महासागर के कुछ द्वीप समूह द्वीप पूर्णतः डूब गए। भारतीय सीमा का धूर दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह द्वीप समूह का इंदिरा पॉइंट डूब गया था, में स्थित है, डूब गया। जब सुमात्रा में भूकंप के अधिक केंद्र से तरंगे सुमात्रा की तरफ से अंडमान द्वीप समूह एवं श्रीलंका की ओर बढ़ी, तरंगे की लंबाई कम हो गई। जल की गहराई भी कम होने के साथ साथ इनकी गति भी 700 से 900 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कम हो गई। समुद्र तट से सुनामी तरंगे तीन किलोमीटर तक की गहराई तक गई, जिसके फलस्वरूप एक दस हज़ार से भी अधिक लोगों की मृत्यु हो गई और लाखों से अधिक घर प्रभावित हुए। भारत में आंध्र प्रदेश के तटीय प्रदेश तमिलनाडु, केरल, पुदुचेरी तथा अंडमान और निकोबार सॉरी निको अंडमान और निकोबार द्वीप समूह सर्वाधिक प्रभावित हुए थे इस सुनामी के कारण। यद्यपि पहले से भूकंप का अनुमान लगाना संभव नहीं है, फिर भी बड़ी सुनामी के संकेत तीन घंटे पहले मिल सकते हैं। प्रशांत महासागर में प्राथमिक चेता चेतावनी की ऐसी प्रणालियाँ क्रियाशील है, लेकिन हिंद महासागर में ये सुविधाएँ नहीं है। प्रशांत महासागर की तुलना में हिंद महासागर में सुनामी कभी कभी आती है, क्योंकि यहाँ भूकंप क्रियाएँ बहुत कम होती हैं। देखिए, जो हमारी प्रशांत महासागर है, इसमें जो हमारी भूकंप की मापने की शक्ति है, मतलब जो यंत्र है वह आस्थापित, लेकिन जो हिंद महासागर में है उसमें नहीं है। और जो हमारा यह विनाश वाला जो भूकंप सुनामी आया था 150 मीटर की ऊंचाई पे, यह हिंद महासागर से ही आया था। और हिंद महासागर में कभी कभी ही भूकंप आते हैं, उतनी नहीं आती है। देखिए अब यहाँ पे और देखिए, दिसंबर 2004 में जिस सुनामी ने दक्षिण एवं दक्षिण पूर्वी एशिया के तटों पर तबाही मची मचाई, वह पिछले कई वर्षों कई सौ साल वर्षों की सर्वाधिक विनाशकारी सुनामी थी। हिंद महासागर में निरीक्षण, आरंभिक चेतावनी की प्रणालियों एवं हिंद महासागर के तटीय निवासियों में जागरूकता की कमी के कारण जीवन एवं संपत्ति की अत्यधिक क्षति हुई थी। सुनामी आने पर आने का प्रथम संकेत यह होता है कि तटीय क्षेत्र से जल की ते, में तेजी से कमी आती है, फिर विनाशकारी तरंगे उठने लगते हैं। जब तट पर ऐसा हुआ था तो लोग उच्च स्थानों पर ना जाकर अचंभे को देखने लगे, देखने के लिए तट पर एकत्र होने लगे। इसके फलस्वरूप जब सुनामी का विशाल तरंगे आई तो बड़ी संख्या में उत्सुक लोग की मृत्यु हो गई। अक्सर ऐसा होता है, देखिए आज के ज़माने में या फिर पहले के ज़माने में जब कोई विनाश या कोई भी आफत आती है तो लोग वहाँ से हटते नहीं, उसको पहले खड़ा होकर के देखते हैं। वैसे ही ठीक हुआ था, सुनामी जब आया था तो लोगों को वहाँ से दूर जाने के वजह से बजाय वो लोग समुद्र के किनारे खड़े होकर के बड़ी बड़ी लहरों को देखने लगे। और एक अचानक एक बार आई सुनामी 150 मीटर की ऊंचाई ऊंचाई की रफ्तार से और सभी लोगों की साथ में दहा ले गई। देखिए ज्वार भाटा दिन में दो बार नियम से महासागरीय जल का उठना एवं गिरना ज्वार भाटा कहलाता है। दिन में दो बार नियम के अनुसार से ज्वार ऊपर गिरना, जल को और नीचे उठना, उसको हम लोग ज्वार भाटा कहते हैं। देखिए जब सर्वाधिक ऊंचाई तक उठकर जल तट के बड़े हिस्से को डुबो देता है तब उसे ज्वार कहते हैं। जब जल अपने नियम स्तर पर आ जाता है तो उसको हम लोग भट्टा कहते हैं। देखिए इसको हम लोग ज्वार कहते हैं, ये उठ गया तो ज्वार कहते हैं, और फिर यह पुनः आ गया तो इसको हम लोग भट्टा कहते हैं। सिंपल समझ गए। अब देखिए यहाँ पे सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण बल के कारण पृथ्वी की सतह पर ज्वार भाटे आते हैं। यह हमारा सूर्य है, यह हमारा पृथ्वी है और यह हमारा चंद्रमा है। सूर्य एवं चंद्रमा के शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण, जो हमारी सूर्य है और चंद्रमा की शक्तिशाली गुरुत्वाकर्षण जो है वह पृथ्वी को खींचती है, जिसकी वजह से ज्वार भाटा उत्पन्न होता है, जिससे वह हमारी जो जल को ज़्यादा प्रभावित करती है, समुद्री जल को देखिए प्रभावित करता है। जब पृथ्वी का जल चंद्रमा के निकट होता है तो उस समय चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण बल से जल आकर्षित होता है, जिसके कारण उच्च ज्वार आते हैं। पूर्ण पूर्णिमा एवं अमावस के दिनों में सूर्य, चंद्रमा एवं पृथ्वी तीनों एक सीधे होते हैं। ये हमारा पूर्णिमा के दिन होते हैं। पूर्णिमा या अमावस के दिन सूर्य, चंद्रमा तथा पृथ्वी सीधे एक समान में होते हैं और इस समय सबसे ऊंचे ज्वार उठते हैं, क्योंकि यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल तेजी से खींचता है हमारी पृथ्वी को अपनी तरफ। ये चंद्रमा देखिए यहाँ पे खींच रहा है, यहाँ पे आप हल्का सा देखिएगा तो खींचते हैं, उठते हैं। इस ज्वार को बहुत बेहद ज्वार कहते हैं। लेकिन जब चांद अपने प्रथम एवं अंतिम चतुर्थांश में होता है तो चांद एवं सूर्य का गुरुत्वाकर्षण बल विपरीत दिशा में महासागरीय जल को पर पड़ता है। परिणाम स्वरूप निम्न ज्वार भाटा, ऐसे ज्वार को लघु ज्वार भाटा कहते हैं। ये देखिए ये हमारा चांद है, इधर खींच रहा है, इसको लघु ज्वार भाटा कहते हैं। देखिए उच्च ज्वार नौ संचालन में सहायक होता है। ये जल स्तर को तट की ऊंचाई तक पहुंचाते हैं। ये ज्वार ये जहाज़ों को बंदरगाह तक पहुंचाने में सहायक होते हैं। उच्च ज्वार मछली पकड़ने में भी मदद करते हैं। उच्च ज्वार के दौरान अनेक मछलियां तट के निकट आ जाती हैं। अनेक मछलियां तट के इसके फलस्वरूप मछुआरे बिना कठिनाई के मछलियां पकड़ पाते हैं। कुछ स्थानों पर ज्वार भाटे से होने वाले जल के उतार चढ़ाव का उपयोग विद्युत उत्पन्न करने के लिए किया जाता है। ज्वार भाटा से हमारी विद्युत उत्पन्न भी होती है, टरबाइन लगा करके विद्युत की उत्पत्ति की जाती है। महासागरीय धाराएं। महासागरीय धाराएं निश्चित दिशा में महासागरीय सतह पर नियमित रूप से बहने वाली जल की धारा होती है। महासागरीय धाराएं गर्म या ठंडी हो सकती है। सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है। जो हमारी महासागरीय धाराएं होती है वह भूमध्य रेखा यानी कि यह हमारी भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती हैं।
एवं ध्रुवों के की ओर प्रभावित होती है। ठंडी धाराएं ध्रुवों एवं उच्च अक्षांशों, उष्णकटिबंधीय एवं निम्न अक्षांशों की ओर प्रभावित होती है। लेब्राडोर महासागरीय धाराएं शीत जलधाराएं होती है, जबकि गल्फ स्ट्रीम जल गर्म जलधाराएं होती है। महासागरीय धाराएं किसी क्षेत्र के तापमान को प्रभावित करती है। गर्म धाराओं से स्थलीय सतह का तापमान गर्म हो जाता है। जिस स्थान पर गर्म एवं शीत जलधाराएं मिलती है वह स्थान विश्व भर में सर्वोत्तम मत्स्य क्षेत्र बन जाता है, यानी कि मछली पालन वाला क्षेत्र। ये देखिए यहाँ पे बता रहा है, देखिए कहाँ पे किस देश में कैसी जलधाराएं बढ़ती है। देखिए ये हमारा हो गया दक्षिणी अटलांटिक, यहाँ पे जो जल की धाराएं होती है इधर से जाती है, इधर इधर। ये आप लोग मैप को अच्छा से पूरा विस्तार पूर्वक आप खुद अपने से एक बार देख लीजिएगा। इस पे मैं तो पूरा विस्तार से नहीं बता सकता हूँ चूँकि मैप छोटा है तो इसमें जूम करना पड़ेगा तो आपको समझ में नहीं आ पाएगा। फिर भी खैर थोड़ा बहुत समझ लीजिए। जब जहाँ गर्म एवं ठंडी जलधाराएं मिलती है वहाँ कुहारे वाला मौसम बनता है। इसके फलस्वरूप देखिए ये हमारा हो गया दक्षिण, ये ऊपर वाला उत्तर, इधर हो गया पूरब और ये हमारा हो गया पश्चिम। तो देखिए ये जो हमारा हो गया पश्चिमी वायु, जो देखिए इधर से पश्चिमी वायु इधर से चलती है, इधर से पश्चिमी वायु, देखिए यहाँ पे सब लिखा भी गया है। देखिए ये हमारी पश्चिमी जो है वह यहाँ से चलती है, यहाँ से शुरू होती है। देखिए शुरू से आइए, विषुवतीय वृत्त से, विषुवतीय वृत्त जो यह है हमारा भूमध्य रेखा, यहाँ से शुरू होती है। दक्षिणी अफ्रीका से पश्चिम, दक्षिणी अफ्रीका से शुरू होती है पश्चिमी, पश्चिमी मानसून। इसको फॉकलैंड धारा, धारा भी कहते हैं। ये इधर जाती है और फिर पश्चिमी धारा इधर आती है। ये हिंद दक्षिणी महासागर की तरफ से होकर के गुजरती है। और ये हमारा इंडिया हिंद महासागर यहीं पर है, यहीं पे इंडिया भी है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे पश्चिमी मानसून पश्चिमी ऑस्ट्रेलियन के से होकर जाती है। पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया जो है वहाँ से होकर हमारे इंडिया में। और ये, ये पूर्वी जलधारा है, ये जो रेड से दिया है, या यह गल्फ स्ट्रीम यहाँ पर है। तो ये आप लोग मैप के माध्यम से अच्छा से समझ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग का जो चैप्टर हुआ है पाँच नंबर यह भी हो गया समाप्त। अब हम इसका जो क्वेश्चन आंसर है उसको देख लेते हैं। तो आइए जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, वह प्रक्रम जिसमें जल लगातार अपने स्वरूप को बदलता रहता है और महासागर, वायुमंडल एवं स्थल के बीच चक्कर लगाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग जल चक्र कहते हैं।
जल चक्र ना, ऐसे ऐसे चक्कर लगाता है, नीचे से ऊपर जाता है, फिर से ऊपर से वर्षा के रूप में आ जाता है नीचे। सामान्यतः गर्म महासागरीय धाराएं उत्पन्न होती है, यह भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है। दिन में दो बार नियम एवं महासागरीय जल को उठना एवं गिरना क्या कहलाता है? ये तो बहुत ईजी है, आप बता सकते हैं। तो आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब बताइएगा। तो चलिए हम लोग का चैप्टर समाप्त। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। चलिए मिलते हैं अगले video में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।